नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त किया जाएगा। तो देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है और थोड़ा सा ये temple type of formation create करा, जिसमें सारी जो फिंगर है वो एक तरीके से नोकीली हो जाती हैं ऊपर आते आते। जब इस प्रकार का फॉर्मेशन क्रिएट होता है तो ये बहुत ज़्यादा मूडी और इमोशनल पर्सनैलिटी को क्रिएट करने लगता है। ऐसे जातक बहुत जल्दी किसी बात को दिल पे ले लेते हैं या बहुत जल्दी ही इमोशनली व सेंटिमेंटिकल वे से एक प्रकार से एक्टिव होते हुए देखने को मिलते हैं। इसका तात्पर्य ये निकल के आता है कि बहुत जल्दी किसी की भावनाओं को समझ पाना, उनके अकॉर्डिंगली डिसीजंस ले पाना, या फिर एक प्रकार से बहुत जल्दी किसी भी निर्जीव वस्तुओं से भी इवन लगाव हो जाना। लेकिन जैसा कहा गया कि ये मूडी नेचर देता है, तो समय परिस्थिति के अनुसार बार बार इमोशंस फीलिंग्स में फ्लक्चुएशंस होते हैं। इसका एक नेगेटिव पॉइंट ये रहता है कि कभी भी किसी भी काम में लंबे समय तक अड़िग नहीं रह पाते, क्योंकि मूड स्विंग्स हो रहा है। और एक अच्छा पॉइंट इसमें ये रहता है कि ऐसे जातक दूसरों की कद्र बहुत ज़्यादा करते हुए देखने को मिलते हैं, इसीलिए बहुत जल्दी एक प्रकार से भावनाएं जो है यहाँ पर विचलित भी होती हैं अगर सामने से वैसा रिटर्न नहीं मिल रहा। वैसा रिटर्न का मतलब कि जैसा आप यहाँ पर दे रहे हैं किसी को इमोशनल सपोर्ट या साइकोलॉजिकल सपोर्ट या फिर किसी भी तरह का सपोर्ट। यहाँ पर शॉर्ट फिंगर हो रही है, इस कारण इमीडिएट एक्शन या डिसीजंस लेने की टेंडेंसी हो जाती है और थोड़ा सा यहाँ पर इम्पेशेंट पर्सनैलिटी को यह क्रिएट करता है। लिटिल फिंगर की जो लेंथ है थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक नहीं पहुँच पाई, तो थोड़ा ये कम्युनिकेशन एरर देता है, जैसे मन के अंदर अपनी बात को रखना या स्ट्रेंजर अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट होना। इस कंडीशन में स्टेज फियर अमूमन देखने को मिलता है और बहुत जल्दी किसी से बहुत ज़्यादा फ्रीली एक प्रकार से इन्वॉल्व नहीं हो पाते। आप जैसे जातक स्ट्रॉन्ग रिलेशन कहीं ना कहीं बनाते हैं, उसके चक्कर में थोड़ा सा ज़्यादा समय अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करने में लगाते हैं, बहुत जल्दी किसी से ओपन अप नहीं हो पाते। इस कारण कभी भी एक समय पर एक से ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन सभी कार्यों में देरी, अड़चन, बाधा आती है और आधे अधूरे बात पे तो कभी निर्णय नहीं लेना चाहिए। थर्ड फिंगर की जो लेंथ है वो फर्स्ट फिंगर के कंपैरिजन में ज़्यादा लॉन्ग है। एक तो ये जो फॉर्मेशन है, दूसरा आपके हथेली में मून luckline, ये दोनों इस बात को कंफर्म कर रहा है कि आपके अंदर कोई ना कोई क्रिएटिविटी व आर्टिस्टिक क्वालिटी है। और यहाँ पर ये जो मून लक लाइन है ये एक्टिव अराउंड थर्टी फोर की एज से हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आपके मन में बहुत समय से या अभी रिसेंटली ही कुछ ना कुछ अपने मन का काम, कुछ ना कुछ अपने पैशन हॉबी के रिगार्डिंग काम या कोई ना कोई इंडिपेंडेंट वर्क करने की चाहत आ रही है और ये आगे और बढ़ते चली जाएगी।
और थर्टी फाइव या सिक्स के आसपास से आप कोई ना कोई नया काम या खुद के दम पर कोई ना कोई काम करेंगे, क्योंकि इस लक लाइन के कंपैरिजन में जो ये सेकंड लक लाइन है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो कोई ना कोई इंडिपेंडेंट वर्क के द्वारा या ऐसा कोई भी काम जिसमें आपका कहीं ना कहीं ड्रीम है, डिज़ायर है, पैशन है, उसके रिगार्डिंग काम करने से आपको लाभ बहुत अच्छा मिलेगा। तो वही इस बात को कंफर्म कर रहा है थर्ड फिंगर कि आपके अंदर क्रिएटिविटी जो है उस कारण से हमेशा अपने काम में अपग्रेडेशन या माइनर चेंजेस करने की आदत आपके अंदर रहती है। इसीलिए आप जैसे ज़्यादा तक कोई भी काम लंबे समय तक नहीं कर पाते क्योंकि बोर जल्दी हो जाते हैं अगर उसमें कुछ चेंजेस ना हो रहा हो। दूसरी बात, फर्स्ट फिंगर का झुकाव सैटर्न की तरफ होता है तो अध्यात्म में रुचि बढ़ना शुरू हो जाता है, और थर्ड फिंगर का बहुत ज़्यादा झुकाव सैटर्न की तरफ है तो ये बहुत ही आर्टिस्टिक क्वालिटी को और एक प्रकार से बहुत ज़्यादा रॉयल्टी या स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जैसी चीज़ों को मेंटेन करने जैसे योगों को, बहुत अच्छा इंटीरियर डिज़ाइनिंग या कहीं ना कहीं चीज़ों को बहुत संभाल कर रखने जैसे योगों को भी निर्मित करता है। फिंगर के ऊपर यहाँ पर सीधे खड़ी रेखाओं की श्रृंखला मित्रतापूर्वक स्वभाव दे रही है, तो वहीं यहाँ की आड़ी रेखाएं रिश्तों में होने वाले बार बार अनबन मतभेद को दर्शा रहा है। तो अभी तक तो ऐसा रहा है कि कोई भी रिश्ता लंबा नहीं रहा या कोई किसी भी व्यक्ति से बहुत ज़्यादा क्लोजनेस नहीं रहा, लेकिन आने वाले समय में ये सारी स्थिति ठीक हो जाएगी क्योंकि सपोर्टिव लाइन फॉर्म में बहुत ज़्यादा एक्टिव हो रही है। तो इस कंडीशन में स्ट्रेंजर का, अपनों का, दूसरों का सपोर्ट बहुत अच्छा मिलता है। लाइफ में ऐसे ही लोग जुड़ते हैं जो कैसे भी कर साथ निभाएं। तो आपका कहीं ना कहीं इमोशनल स्टेबिलिटी अब आने वाले समय में बढ़ने वाला है, यानी थर्टी फाइव के ही बाद में, क्योंकि लक लाइन भी जब एक्टिव होती है तो बहुत सारे नए लोग जीवन में आना शुरू हो जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखें तो फिंगर के जो नोट्स है वो डेवलप क्लियर कट नहीं है, तो ये कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी होता है क्योंकि इसमें जो डिसीजंस खुद के दम पर लेते हैं उस पर डाउट बहुत करते हैं और दूसरों के एडवाइस गाइडेंस से या सपोर्ट से ही डिसीजन लेते हुए देखने को मिलते हैं। तो क्लियरिटी नहीं रहती डिसीजन या विजन के रिगार्डिंग, इसीलिए कंफ्यूजिंग माइंडसेट ये देता है। फैलेंजेस या इंटरनल मार्क्स में इंटरनल मार्क्स थोड़ा डिस्टर्ब है, तो ये फिजिकल फिटनेस के लिए ठीक नहीं माना जाता क्योंकि कुछ ना कुछ शारीरिक कष्ट उतार चढ़ाव फिर बना रहता है। तो इसमें फिजिकल फिटनेस के अतिरिक्त एक्सरसाइज योगा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खुद को समय देना, खुद के शरीर पर समय देना ज़रूरी है। गर्म पानी पीकर अगर दिन की शुरुआत करते तो पाचन तंत्र से लेकर के जो एनर्जी है, जो एक प्रकार से एक्टिवनेस है, वो कहीं ना कहीं बढ़ती आपको दिखेगी। इसके वाला इसके बाद यहाँ पर अगर देखें हम आपके थंब के साइज़ के विषय में, तो थंब का साइज़ यहाँ पर सशक्त और मजबूत है, तो अपने बात पर अड़िग रहने जैसे योगों को और इंडिपेंडेंट टाइप ऑफ पर्सनैलिटी को भी इवन यह क्रिएट करता है। किसी प्रकार का बाउंडेशन, रिस्ट्रिक्शंस या अंडर में कंफर्टेबली कभी किसी का वर्क नहीं कर पाते, क्योंकि थंब में जो मांसल है वो थोड़ा मजबूत है, तो इस कंडीशन में जो आत्मसम्मान होता है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा देखने को मिलता है। और सेकंड फीलिंग्स के लिए अच्छी जा रही है तो तथ्यों के साथ अपने बात को कहने या सुनने की आदत हो जाती है। यहाँ पर जो यव का आपका चिन्ह है वो थोड़ा सा ओपन है, तो पैसा तो देगा लेकिन रुकने नहीं वाला है। खर्चे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। आलीशान घर का वैसे सुख जो है ये निश्चित रूप से देगा।
इस कंडीशन में जब यव का चिन्ह हो हथेली में तो जितना ज़्यादा दर यहाँ दान धर्म किया जाए या अध्यात्म किया जाए उतना ज़्यादा भाग्योदय की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इसीलिए अगर आप रेगुलर बेस्ड मंदिर विजिट करते रहें या कोई भी एक प्रकार से रिचुअल्स बना करके चलें तो वो आपके लाइफ स्टाइल को बहुत बेटर करेगा और बहुत सारे एम्बिशंस को फुलफिल करेगा। क्योंकि यव का चिन्ह मटेरियलिस्टिक लाभ देता है, लेकिन वो स्पिरिचुअल कनेक्शन होने के बाद देता है। यहाँ पर जो आपके पाम का साइज़ है वो बेसिकली एक प्रकार से रेक्टेंगुलर शेप में अवेलेबल है। इस पाम पिक में थोड़ा स्क्वेरिश ये दिख रहा है, लेकिन लंबाई में ज़्यादा है। तो यह lots of dream desire and ambitions को क्रिएट करता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच एंड अप्रोच यहाँ देखने को मिलती है और इस कंडीशन में शारीरिक मेहनत की बजाय मानसिक मेहनत अच्छे से कर पाने में सक्षम होते हैं। जुपिटर माउंट के ऊपर जब भी कोई ऐसी आड़ी रेखा होती है तो ये दयालु किस्म की प्रवृत्ति देती है। आप जैसे जातकों से चाह करके भी किसी के लिए बुरा नहीं हो पाता है और चाह करके भी बहुत ज़्यादा क्रूरता आपके अंदर आ ही नहीं पाएगा, गुस्सा आ ही नहीं पाएगा। बहुत जल्दी दूसरों को माफ़ या दूसरों पर दया खा जाने वाले या दूसरों की आगे से रह करके मदद करने वाले आप जैसे जातक होते हैं। तमाम तरह के धर्म ग्रंथ या रहस्य विद्याओं के प्रति धीरे धीरे कर रुचि बढ़ता है। जो एंसेस्टर्स आपके रहे हैं वो भी बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल एक्टिव रहे हैं या उनके कर्म अच्छे रहे हैं, इसीलिए आपके बच्चे भी बहुत ज़्यादा लायक निकलेंगे। बच्चों से बहुत लाभ मिलता है जब इस प्रकार का योग गुरु पर बना होता है। तो यहाँ पर जब जब कहीं दूर की धार्मिक यात्रा करेंगे, कोई भी पर्टिकुलर डिज़ायर या ड्रीम को लेकर के वो फुलफिल हो जाएगा यात्रा करते करते या उसके बाद में। इसीलिए कभी आप जैसे जातकों को दान धर्म करते समय मुट्ठी नहीं बांधना चाहिए, जितना हो उतना कर देना चाहिए, क्योंकि ईश्वर उससे दस गुना या कहीं गुना ज़्यादा आपको देने के लिए बैठा है। यहाँ पर थोड़ी छोटी प्रोग्रेस लाइन है, लेकिन ये प्रोग्रेस लाइन बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है, धुंधली सी पड़ रही है। जब व्यक्ति के अंदर इच्छा बहुत होता है लेकिन वो इच्छा के रिगार्डिंग काम नहीं कर पाते हैं, कन्फ्यूज़न ज़्यादा होता है या इच्छाओं को जब दबा रहे होते हैं तब रेखाएं उत्पन्न होकर के ऐसी धुंधली हो जाती हैं जुपिटर का। तो यहाँ पर थोड़ा आपको सजेशन यही दिया जाएगा कि अभी आपकी luckline भी बहुत एक्टिव हो रही है, तो आप भी समय बहुत अच्छा है। अभी आप जो भी करना चाहें अपने मन का कर सकते हैं, आपको मन का सारा काम भी हो जाएगा। इसीलिए अपने पैशन हॉबी को फॉलो करने का समय कहीं ना कहीं ये वाला जो है बढ़िया है। जुपिटर माउंट जब भी अच्छे पोजीशन में डेवलप्ड हो तो कभी लाइफ में रिसोर्सेज की कमी नहीं पड़ती है, तो सुख सुविधा युक्त जीवन शैली यहाँ पर दिखा रहा है। सैटर्न माउंट थोड़ा सा दबाव दे रहा है गुरु के तरफ, यानी थोड़ा इधर दबाव महसूस हो रहा है। तो इस कंडीशन में रहते रहते फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग स्ट्रेस आता है, तो रहते रहते चिंताएं आती है, रहते रहते थोड़ा विरोध होता है या अलगाव होता है शनि के दुष्प्रभाव के कारण। शनि पर्वत पर जब भी ऐसी आड़ी रेखा होती है तो ये चिंतन मनन बहुत कराती है। आप जैसे जातक अगर खाली बैठ गए तो कहाँ कहाँ की बातें आ जाएगी दिमाग में, आपको खुद भी नहीं समझ में आएगा, लेकिन वो बातें यूजलेस है क्योंकि ऐसी आड़ी रेखाएं नेगेटिव थॉट्स चिंतन मनन के द्वारा ही देती हैं। दूसरी बात, आपका कोई काम एक बार में नहीं बनता है, रुक रुक करके बनेगा, देरी से बनेगा या दो से तीन प्रयासों के बाद बनेगा।
काम अगर एक बार बन भी गया तो सेटिस्फेक्शन नहीं आएगा। इस कंडीशन में इमोशंस फीलिंग्स में कब फ्लक्चुएशंस होता है आपको भी समझ में ज़्यादा नहीं आएगा। रहते रहते सीरियस, प्रैक्टिकल, इमोशनल, वर्कोहलिक, इस प्रकार के नेचर बनते बिगड़ते रहते हैं। लेकिन ये रेखाएं आमतौर पर कार्यों में रुकावट और बेफिजूल के चिंतन मनन को दर्शाता है। इसके रेमेडीज़ तो वैसे बहुत सारे हैं, लेकिन जहाँ तक आपके विषय की अगर बात की जाए तो आप रेगुलर बेस्ड मंदिर विजिट करें। इसी से आपका जो है गुरु, शनि और तमाम तरह के जो आड़ी तिरछी रेखाएं भी दिख रही हैं राहु की, उन सबसे आपको निजात मिलेगा। जितना हो सके अपने आप को पॉजिटिव वाइब्स में रखिए, कहीं ना कहीं इंगेज रखिए, बिजी रखिए, तो ये सारी चीज़ें आपके भाग्य को ही नहीं बदलेगी बल्कि आपको internal peace, happiness, mental stability, pleasure, ये सारी चीज़ें देने वाली रहेगी। क्योंकि आपके हथेली में luckline है बहुत अच्छा, लेकिन luckline रुक कहाँ रहा है? माइंड लाइन पे नहीं तो हार्ट लाइन पे। माइंड लाइन पे जब luckline रुकता है तो ऐसे जातक अपने डिसीज़न में बार बार परिवर्तन करते हैं, अपने डिसीज़न के कारण अपने करियर में परिवर्तन करते हैं, या फिर कोई ना कोई मेजर ऐसा डिसीज़न लेते हैं जिससे करियर चल नहीं पाता है, ग्रोथ नहीं हो पाती है। और जब हार्ट लाइन पे रुक गई रेखा, इसका मतलब है कि इमोशनल डिस्टर्ब है, इमोशनल बहुत ज़्यादा एक्टिव है। अब इमोशनल एक्टिव वाले इंसान क्या होते हैं कि अगर मूड अच्छा है तो दस काम कर लेंगे, मूड ख़राब है तो कोई काम को हाथ ही नहीं लगाएंगे। तो किस बात से मूड ख़राब हो रहा है ये जब जज नहीं किया जा सकता है तब हार्ट लाइन पर आकर के luckline रुकती है। और कब किस प्रकार के डिसीज़न में चेंजेस कर लिया जाए, कौन सी बात बहुत ज़्यादा एक प्रकार से हिट कर जाए, तब luckline mind line पर रुकती है। तो जब कोई भी व्यक्ति इमोशनल वे में ज़्यादा रिएक्ट करते हैं या सैटर्न पर आड़ी रेखा होती है तो luckline ऐसे रुकती ही है। इसीलिए जितना हो सके अपने आप को पॉजिटिव पीपल में, पॉजिटिव वाइब्स में, पॉजिटिव एटीट्यूड में, एनवायरनमेंट में रखें, उतना अच्छा रहेगा। और उसका कनेक्शन कहाँ से होता है? स्पिरिचुअलिटी से होता है। तो सीधे मंदिर विजिट करते रहना या दूर दूर की यात्रा करना, हीलिंग प्लेसेस पे जाना, नेचर के करीब आना आपको बहुत अंदर से मजबूत या हील करेगा या बहुत शांत करेगा, या जो भी काम शुरू होता है उसकी प्रॉपर एंडिंग हो पाएगी, काम रुकेगा नहीं फिर बीच में। इसके अलावा कुछ अनदर लाइन आप देखेंगे यहाँ पर, तो ये सब अपॉर्चुनिटी लाइन होती है। ये इस बात को कंफर्म करती है कि आपके पास कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी या अपॉर्चुनिटी की कमी नहीं रहेगी। ओल्ड एज आपका बढ़िया रहेगा। क्यों बढ़िया रहेगा? क्योंकि जुपिटर पर आड़ी रेखा तो बच्चे से सपोर्ट अच्छा मिल पाएगा, बच्चों से। जब भी शनि और सूर्य के बीच में ऐसी रेखा होती है तो नॉलेजेबल पर्सनैलिटी का ये साइन होता है। लेकिन ये नॉलेज एक ऐसा है जो खुद के काम कम लेकिन दूसरों के काम ज़्यादा आएगा। इसलिए आप जैसे ज़्यादातर कंसल्टेंसी या एडवाइजरी में ग्रोथ अच्छा कर पाते हैं। अगर आप किसी को सजेशन दें, एडवाइस दें और फॉलो कर ले तो उसको लाभ पक्के से मिलेगा। लेकिन वही चीज़ अगर आप करें तो आपको कहीं ना कहीं उतना लाभ नहीं आएगा। ये इस रेखा का युति ही है, इसका कोई रेमेडी नहीं है।
सूर्य के ऊपर अगर हम बात करें तो सूर्य के ऊपर जब भी क्रॉस का साइन होता है तो कोई भी काम शुरू करने के पहले नेगेटिव थॉट सबसे पहले आता है। एक्स के एक प्रकार से बहाने कह सकते हैं यहाँ पर, वो कहीं ना कहीं पहले आ जाते हैं या फिर नेगेटिव चीज़ें जल्दी कैच कर जाती हैं, दिख जाती हैं। इसीलिए जब सूर्य पर क्रॉस होता है तो एक प्रकार से कोई भी काम में मन नहीं लगना, मन बार बार उचटना, या बहुत बार ऐसा भी होता है कि बहुत मेहनत किसी के लिए आपने किया या किसी के लिए बहुत ज़्यादा ही लगन से काम किया या बहुत ज़्यादा एकदम निस्वार्थ भाव से किसी की मदद की, सामने वाला बाद में बोलेगा आपने कुछ किया ही नहीं, क्योंकि वो क्रेडिट नहीं मिल पाता है जो काम हम करते हैं उस, इसी कारण से क्रॉस का साइन उत्पन्न होता है। जब किसी व्यक्ति का मन ना लगे करियर में, बार बार कन्फ्यूज़न ज़्यादा हो या पिता से रिलेशन में डिस्टर्बेंस या वैचारिक अनबन मतभेद देखने को मिले या, या किसी भी चीज़ में क्रेडिट प्रॉपरली ना मिले तो क्रॉस का साइन आता है और ये पेंडिंग कर्मा के द्वारा आता है मोस्ट प्रोबेबली। तो यहाँ पर जो है सन रेमेडी प्रेफर आप कर सकते हैं, गायत्री मंत्र का जाप करना सबसे अच्छा रहेगा। नहीं तो रविवार के दिन हमेशा आश्रम में जाकर, कोई भी आश्रम हुआ, डोनेशन करके आइए, खासकर आटे का, गेहूं का, तो कहीं ना कहीं सूर्य की स्थिति बहुत अच्छी होती दिखेगी। और ये जब अच्छी होगी तो हर काम का क्रेडिट मिलना, वैल्यू मिलना, expected gain, success, name, respect, goodwill या जो रॉयल्टी है वो कहीं ना कहीं बढ़ना, ये सारे कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर जो प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग भी लाभ है वो आपको मिल सकता है बहुत अच्छा, क्योंकि स्क्वायर जैसा साइन यहाँ पर क्रिएट हो रहा है जो अपने आप में बहुत अच्छी बात होती है, और एक वी सिंबल का भी साइन है जो बहुत अच्छे धन को भी व्यक्त करता है। लेकिन जैसा कि हमने देखा कि क्रॉस का साइन थोड़ा ज़्यादा एक्टिव है तो ये योग अभी डेवलप्ड हो नहीं पा रहे हैं। तो आप इसका रेमेडी करेंगे तो जो प्रॉपर्टी और आगे इन फ्यूचर होगा वो आपके नाम पे हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि एक रेखा यहाँ पर बुध और सूर्य के बीच में भी जा रही है जो यशस्वी योग को निर्मित करती है, तो आलीशान घर का सुख भोगते हैं इस कंडीशन में। मरकरी माउंट की स्थिति बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पर एक तो ये माउंट डेवलप्ड है जो हंसमुख, हास्य कवि, मनोरंजक किस्म का व्यक्तित्व दर्शाता है, प्लस अनेकों रेखाएं जब होती हैं तो बहुत अच्छा हीलर बना देता है। अपने बातों से दूसरों को प्रेरित, प्रभावित, आकर्षित करने की योग्यता जिस किसी में भी हो उनके हाथ में ये रेखा आती है। मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज होना, एक प्रकार से बातों की गहराई में जाना, इंटेलेक्चुअल जो पावर है वो अच्छा पाया एक प्रकार से देखने को मिलना, sympathetical nature and approach, hospitality किस्म का व्यक्तित्व होना, लोगों को आपकी वाइफ पसंद आएगी। आप जिस माहौल में जाएं, जिस पार्टी में जाएं, जहां रहें, अगर मूड अच्छा है तो बहुत जल्दी लोगों को कहीं ना कहीं कनेक्ट कर पाने में, जोड़ पाने में या सुख दे पाने में, दुख दर्द दूर कर पाने में आप सक्षम इंसान हैं। तो यहाँ पर एक ये कॉम्बिनेशन, दूसरा ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन माइंड लाइन के ऊपर बहुत अच्छा बिजनेस में लक देता है। इसीलिए इंडिपेंडेंट वर्क से आपको लाभ के आसार बहुत अच्छे हैं।
हृदय रेखा के अंत में गोपुच की आकृति हो तो good sense of humour and flirty romantic nature देता है, अर्थात ज़्यादा लंबे समय तक दुखी नहीं रह पाते, कहीं ना कहीं खुशी ढूंढना, दूसरों की खुशी में शामिल होने जैसे योग निर्मित करता है। आपकी हार्ट लाइन बहुत डीप और एक प्रकार से ब्रॉड है, तो इस कारण से क्या होता है कि इमोशनल डिस्टर्ब होते हैं, लेकिन वो एक प्रकार से उन्हीं इमोशंस में रहना आपकी कहीं ना कहीं आदत नहीं है। वो परिस्थितियाँ बार बार थोड़ा नेगेटिव थॉट्स दे देती हैं, क्योंकि इतनी सारी जब रेखाएं नीचे आती है तो ये इमोशनल सेटबैक देती है। जब अपनों से धोखा मिलता है, मिसगाइड या मिसयूज़ होते हैं, जब एक्सपेक्टेशन किसी के रिगार्डिंग लूज होता है तो ऐसी रेखाएं आती हैं हार्ट लाइन से। लेकिन आपकी हार्ट लाइन मजबूत है तो दिल से मजबूती यहाँ पर ये दर्शा रहा है कि बहुत जल्दी मूव ऑन, let go कर आगे बढ़ने की युति यहाँ पर दिखाई दे रही है। इसका तो एक ही रेमेडी है, इस प्रकार की रेखा हुई या फिर मस्तिष्क रेखा में मंग, यहाँ पर आपके राहु की रेखा हुई, राहु की ये रेखाएं इल्यूजन देती हैं, भ्रमित करती हैं। भ्रमित कैसे करनी है, ये डिज़ायर बहुत दे रही है, वो डिज़ायर फुलफिल नहीं हो रहा है तो भ्रमित ही हो गए। अन्य एक प्रकार से ब्लाइंड ट्रस्ट किसी के ऊपर हो रहा है और वो ट्रस्ट फुलफिल नहीं हुआ तो ये इल्यूजन ही हुआ। तो यहाँ पर इस प्रकार की रेखाओं का निजात सैटर्न से ही मिलेगा। तो सैटर्न की रेमेडी करने से ये सारे इश्यूज आपके ओवरकम हो पाएंगे। जब भी हार्ट लाइन में बाइफोर्क का साइन होता है, स्टार्टिंग लाइफ टफ पाया जाता है, बट जैसे जैसे उम्र बीतता है या किसी काम को लेकर के टाइम ड्यूरेशन बढ़ता है, वैसे वैसे ग्रोथ फिर अच्छा हो जाता है। विष्णु सिंबल कहते हैं इसे नॉर्मली। और यहाँ पर ये जो हार्ट लाइन है, इसमें एक चीज़ आप देखेंगे तो ये हार्ट लाइन रुकी किधर है, सैटर्न के ऊपर। जुपिटर की तरफ देख रही है पर सैटर्न पर रुकी है, तो हिडन पर्सनैलिटी देता है। बहुत जल्दी अपनी मन की दिल की बात नहीं यहाँ पर कहते हैं। और जो एक रेखा सीधे जा रही है ये वर्कोहोलिक नेचर देता है, इसीलिए खाली बैठना आपके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत में हो जाएगा, मानसिक तनाव बढ़ेगा। इसीलिए कहीं ना कहीं अपने आप को बिजी रखना, किसी ना किसी काम में इंगेज रखना आपके लिए फ्रूटफुल रहेगा। और एक जो ये रेखा जा रही है ये इमोशनल बनाती है, बट इसका अगर बारीकी से आप देखें तो ये जुपिटर और सैटर्न के मिड में गया है। तो इस कंडीशन में आप जैसे जातक रिश्तों को बैलेंस करके चलते हैं, इसीलिए यहाँ पर नीचे की तरफ रेखा जा रही है जो शिकायत को दर्शाती है कि आपको रहेगी दूसरों के रिगार्डिंग, लेकिन आप कहेंगे बहुत कम ही लोगों को या कहेंगे ही नहीं। माइंड लाइन के ऊपर अगर हम देखें तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि आइलैंड के जो फॉर्मेशन है उसमें कहीं ना कहीं हेल्थ इशू और मेंटल स्ट्रेस अराउंड 18-19 के एज तक आपको रहा था मेनली, यानी ओवरऑल इसमें बचपन आ ही गया। लेकिन एक जो माइंड लाइन है वो यहाँ कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग है, तो ये इस बात को दर्शा रही है कि जितना भी स्ट्रगल हो व्यक्ति में जब सहन शक्ति बढ़ जाती है तो इतनी स्ट्रॉन्ग माइंड लाइन चल रही होती है। तो ये कब तक चल रही है, ट्वेंटी फोर फाइव के एज के आसपास तक। फिर ट्वेंटी फोर के बाद में माइंड लाइन फिर ठीक चली, फिर यहाँ पर एक मंगल की रेखा जुड़ गई अराउंड ट्वेंटी नाइन थर्टी के आसपास में। तो उसके बाद से कहीं ना कहीं थोड़ी बेचैनी होना, इल्यूजन्स आना कहीं ना कहीं शुरू हुआ और ये थोड़ा अभी आगे रह सकता है, अराउंड थर्टी सेवन एट के आसपास तक रह सकता है। तो ये चीज़ बहुत लंबा ना टिके, इसलिए भी सैटर्न रेमेडी को आपको अंजाम देना चाहिए। प्लस आपकी जो माइंड लाइन है वो माइंड लाइन एक प्रकार से स्ट्रेट चल रही है और उसमें बहुत सारी रेखाएँ आकर के वापस जो है जुड़ रही हैं इस प्रकार से। तो बार बार क्या होता है कि जब कोई डिसीज़न आप जैसे लेते हैं, प्लानिंग करते हैं, तो जब उसको एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं तो उसमें फिर बहुत ज़्यादा फिर चेंजेस करने लग रहे हैं एकदम लास्ट मोमेंट पे। प्लानिंग हो गई कल की और कल जैसे आया निकलना है कहीं पर भी, तो लास्ट समय पे दस पंद्रह चीज़ें एक साथ दिमाग में आ जाएगी और बार बार चेंजेस करने का मन या एकदम एन वक्त पर आकर के जब काम बिगड़ता है या काम में रुकावट आती है या निर्णय या फिर कोई भी प्रोसीजर कंप्लीट करते समय डिफ़िकल्टीज आती है, तो माइंड लाइन में ऐसी फॉर्मेशंस आती हैं। इसमें गलती आपकी नहीं है, गलती इसमें कह सकते हैं कंसंट्रेशन की है, क्योंकि शॉर्ट फिंगर भी है तो ज़्यादा चीज़ जब व्यक्ति इमोशनल लेवल पे करने लगते हैं तो प्रैक्टिकलिटी कम हो जाती है। तो इसीलिए यहाँ पर ध्यान रखें कि कोई भी काम प्रॉपर प्रो कॉन्स एनालिसिस करके और एक समय पर एक ही काम करना हमेशा आपके लिए बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल या बेनिफिशियल रहेगा। आउटर मार्स से ये कनेक्टेड है, मेंटली बहुत स्ट्रांग बना देगी, तो तमाम तरह के स्ट्रेस या विपरीत परिस्थिति का सामना डट करके कर पाएंगे, हार नहीं मानेंगे। और जब इस प्रकार की माइंड लाइन चलती है जिसमें इस प्रकार से रुक रुक करके रेखाएं चले, तो एजुकेशन में या लर्निंग में ब्रेक होते रहते हैं इस कंडीशन में। इसका भी जो रेमेडी है वो सिर्फ सैटर्न ही है, उसको सैटर्न और सन जैसे ठीक हुए वैसे ही ये सारे कॉम्बिनेशन बढ़िया हो जाएंगे। यहाँ देखेंगे तो मंगल की दो रेखाएं मेजरली काट रही हैं, एक उम्र थर्टी थ्री से थर्टी सिक्स में और एक काट रही है अराउंड थर्टी एट में। ये दो उम्र ऐसे रहेंगे जिसमें हेल्थ नहीं तो मेंटल स्ट्रेस के रिगार्डिंग प्रॉब्लम या वरीज डेफिनेटली आएगा, बट उस कंडीशन में जो सपोर्टिव लाइन इतनी एक्टिव हो रखी हैं अराउंड थर्टी थ्री के ही आसपास से, तो ये सारी रेखाएं अपना रोल निभाएगी, ये सारे स्ट्रगल स्ट्रेस या वरीज को कम करेगी। इसीलिए चिंता वाली बात यहाँ पर नहीं है। लाइफ लाइन का फ्लो बाहर की तरफ जब झुकता है तो बर्थ प्लेस से दूर सेटलमेंट होने के चांसेस या स्पिरिचुअल एक्टिव होने के चांसेस बढ़ा देता है। और मरकरी लाइन आपके पाम में है, एक से अधिक है जो एक से ज़्यादा लर्निंग को इंडिकेट करता है। लेकिन यहाँ पर जो एक ये कॉम्बिनेशन है जो ट्रायंगल का ये बन रहा है, ये थोड़ा अगर और स्ट्रॉन्ग हो गया तो पैसा बहुत अच्छा आएगा, रुकेगा और सदुपयोग भी हो पाएगा, क्योंकि प्योर ये मनी ट्रायंगल बन जाएगा। इंटरनल मार्स के ऊपर काम करना है ताकि फिजिकल फिटनेस अच्छा रहे, आउटर मार्स आपका डेवलप ठीक है तो मेंटली स्ट्रॉन्ग रहेंगे आप। जल्दबाजी हड़बड़ी में काम करने से बचें। शुक्र आपका अच्छा है तो फैशन, ब्यूटी या इंटीरियर डिज़ाइनिंग के प्रति इंटरेस्ट, नॉलेज अच्छा होता है, कला प्रेमी, साहित्य प्रेमी होते हैं। और इस कंडीशन में जीवन में सुख सुविधा तो अच्छी आती है। शुक्र जब अच्छा हो तो लाइफ स्टाइल, हेल्थ और लॉन्ग लाइफ, ये तीनों का सुख यहाँ पर मिल पाता है। लेकिन आड़ी रेखा इतनी ज़्यादा है जो चिंतन मनन इतना कराती है कि सुख सुविधा होने के बावजूद भी आंतरिक सुख नहीं मिल पाता। तो इसीलिए जो चीज़ जैसा उसको वैसे ही एक्सेप्ट करना, बहुत ज़्यादा किसी में चेंजेस करने का कोशिश ना करना, परिस्थिति, व्यक्ति।
और कुल देवी देवता की भी आराधना करना, तो पाएंगे कि शुक्र बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहा है। और शुक्र जब अच्छा रिजल्ट देता है तो सबसे पहले लग्जरीज ही बढ़ती है लाइफ में। अच्छा घर, अच्छा गाड़ी या अच्छा सुख सुविधा या अच्छा एक प्रकार से स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग राइज होना, ये सारे कॉम्बिनेशन आते हैं। चंद्र पर आड़ी रेखा जब इस प्रकार से होती है, यात्राओं के बहुत शौकीन होते हैं। घर में मजबूरी से रहना पड़ता है इस कंडीशन में, क्योंकि जो मन है वो तो पूरा बाहर ही रहता है। तो इस कंडीशन में जब आप बाहर कहीं ना कहीं कोई वर्क के लिए जाएंगे या कुछ ना कुछ बाहर से ज़्यादा कनेक्ट करेंगे तो इंटरनल पीस आपको ऑटोमेटिकली आएगा। इसलिए रिचुअल्स बनाना, रिचुअल्स यानी एक प्रकार से स्पिरिचुअल नियम बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कोई भी मंदिर विजिट करते रहना, कहीं भी जा कर के कुछ डोनेशन करते रहना, किसी प्रकार की सेवा देते रहना, आपको सारे इश्यूज से ओवरकम करेगा। इसके अलावा मून लक लाइन है, एक्टिव हो रही है तो हंड्रेड परसेंट साल भर के भीतर आपका कोई ना कोई अपना खुद का काम आने वाला है या आप खुद का कोई ना कोई काम करेंगे। लेफ्ट हैंड में भी देखें तो मून लक लाइन यहाँ पर भी एक्टिव है। तो मून लक लाइन जब एक्टिव होता है तो पार्टनर के भी कहीं ना कहीं कनेक्शन फॉरेन के रिगार्डिंग आते हैं या ट्रैवलिंग के चांसेस लाइफ में बढ़ते हैं। एक तो ये कॉम्बिनेशन दिख रहा है। दूसरा, आप इंटरनल यानी अंदर से बहुत ज़्यादा सोचने विचारने वालों में से हैं। आप हर बात के जड़ तक जाना, खुद के ड्रीम में रहना या इमेजिनेशन में रहना या क्रिएटिव या इनोवेटिव पर्सनैलिटी होना, इंटरनल जो आपका नेचर है वो यहाँ पर यह दर्शा रहा है। इसके अलावा जो है चिंतन मनन से बचना है, तो कहीं ना कहीं अपने आप को बिजी रखना ठीक रहेगा। बाकी ओवरऑल अगर लक लाइन की फॉर्मेशन देखें या लाइफ लाइन की, तो उसकी उसमें सुधार बहुत अच्छा हो रहा है। तो नेक्स्ट ईयर इसीलिए आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल या ग्रोथ या फिर लाइफ का जो स्टैंडर्ड है वो कहीं ना कहीं बढ़ेगा आपका नेक्स्ट ईयर पक्के से। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।